लेट्स प्रॉसी टो ओवर नेक्स पार्ट नेक्स पार्ट इस टेस्ट ओफ डिजिबिलीटी और अफ नमबर्स इस पार्ट में हम देखेंगे की कौन सा नमर किन से डिवाइड हो सकता है या नहीं इसके कुछ कुछ कॉंसेट है वो हमें माई में क्लियर करने हैं जिससे कि हम नमबर्स के फैक्टर निकाल लें ओकी फिस्ट वन इस डिविजिबिलीटी और टैन कोई नमबर टैन से डिवाइड होगा की नहीं यह हम नमबर को देख करके कैसे पहिचान सकते हैं सिम्पल जीरो इन नमबर के वनस के प्लेस पे जीरो है इसमीन यह टैन से डिवाइड इसके वनस के प्लेस पे क्या है? 0. यह किसे डिवाइड होगा? 10 से. 5, 9, 0. किसे वनस के प्लेस पे क्या है? 0. इसमीन यह 10 से डिवाइड होगा. So simple, बस आपको once के place पे check करना है, यह zero है, तो वो ten से divide होगा Next one is divisibility by five, five से divide होगा कि नहीं, इसके लिए भी हमें कहा देखना है, once में Zero and five in its once place, यदि zero और five यदि उसके once के place पे है, तो वो five से divide होगा जैसे की fifteen, fifteen में once के place में क्या है, five, then यह five से divide होगा, five threes are fifteen, so simple Next one push करके देखते हैं, two से zero, once के place पे क्या है, zero, its mean यह five से divide होगा, yes करके भी देख सकते हैं, five fives are twenty five, remaining one रहेगा, one and zero में के ten बनेगा, five twos are ten तो इसका क्या जाएगा, fifty two, its mean ही divide हो सकता है, और तरके देखते हैं, simple, three, five अब यह five से divide होगा, इसके once के place पे क्या है, five, five seven चा, thirty five इस तरीके से बस हम उसके once के place पे देखेंगे, five यदि zero and five है, तो वो five से divide होगा next one is divisibility by two, कोई number two से divide होगा की नहीं, उसके लिए भी हमें कहा देखना है, once में यदि once में zero, two, four, six, eight number है, its mean वो number two से divide होगा, कोई सा भी number, जैसे three, six, eight okay, इसके once के place पे क्या है, eight, its mean ये number two से divide होगा, और कोई भी number लिख की दिख सकते हैं, आप seven, five, two once के place पे क्या है, two, its mean ये number two से divide होगा, अब divide करके भी देख सकते हैं, next, nine, eight, eight ये number लिख two से divide होगा, कि तभी बड़ा number हो four digit का, five digit का, six digit का, ये दिख उसके once के place पे two, four, six, eight ये number है, तो वो two से divide होगा, next one is divisibility by three, कोई number three से divide होगा की नहीं, ये कैसे जानेंगे, इसके लिए क्या concept है, कि आप उसकी जितनी भी digits से उनको add कर दीजिए, जैसे की three, six, five, ठीक है, अब इसमें क्या digit है, three, six, five, इनको add कर दीज, six plus three, nine, nine plus five, कितना हो जाएगा, fourteen, fourteen आया, उसको जो भी sum करने पे आए, यदि वो three का multiple है, ये है three का multiple, three की टेबल में आता है, नहीं आता है, इसमें ये three से ये वाई नहीं होगा, नेक्स नमर आउकर की देखते हैं, जैसे की four, six, five, अब हम क्या करेंगे, इसकी digits को add करेंगे, four plus six, ten, ten plus five, fifteen, क्या आया है इसको add करने पे, fifteen, आब बताएगे, fifteen क्या three की टेबल में आता है, येस, three, five's of fifteen, it's mean four hundred sixty-five, three से डिवाई होगा, बस आपको क्या दिया लखना है, जितनी भी digit है, उनको add करेंगे, जो add करने पे sum आ रहा है, वो येदी three की टेबल में आता है, three का multiple है, तो it's mean वो number भी three से डिवाई होगा, ओकी मेटा, let's proceed to our next part, let's proceed to our next part, number five divisibility by six, कोई number six से डिवाई होगा, की नहीं, ये हम कैसे देखेंगे, divisible by two and three, both, कोई भी number येगी two से भी डिवाई हो रहा है and three से भी डिवाई हो रहा है, तो वो number six से भी डिवाई होगा, जैसे की number 18, ऑकी अब 18, two से भी डिवाई होगा, इसके 1 के place पे 8 है, इसमें ये 2 से divide होगा, 2 की table में आता है, 2 9s are 18 And 3, 3 से भी divide होगा, क्योंकि 3 6s are 18, 3 से भी divide हो रहा है और 2 से भी divide हो रहा है तो ऐसा number जो 2 से भी divide हो और 3 से भी divide हो, तो वो number 6 से भी divide होगा 6 3s are 18, clear कोई साथी number हम ले सकते हैं next sum लेकर के देखते हैं 36 2 से divide होगा क्यों किसके 1 से place पर क्या है 6 है तो ये 2 से divide होगा 3 से, 3 से divide होने का क्या है कि उनकी number कर sum 6 प्लस 3, 9 9 फिकी टेबल में आता है 3 का multiple है तो ये 3 से भी divide है तो दोनों से divide है 2 एंट 3 से it's mean ये किस से divide होगा 6 से भी divide होगा और जो divide नहीं होगा 2 एंट 3 से, वो 6 से भी divide नहीं होगा next, divisibility by 4 कोई number 4 से divide होगा कि नहीं होगा, ये हम कैसे पता करेंगी last 2 digit is divisible by 4 उसके लिए numbers 3 and more than 3 digits से होना चाहिए है जिसके last 2 digit यदि 4 से divide होगई तो it's mean वो number पुरा number भी 4 से divide होगा जैसे कि 9 36 936 last 2 digits क्या है इसकी? 36 अब 36 क्या 4 से divide होगा? 4 की table में आता है, आपको पता है 4, 9s are 36 तो ये कि last 2 digit 4 से divide हो रही है तो total number भी 4 से divide होगा के गर पीटा, एक number हम और करके दिखते हैं 1, 8, 2, 4 last 2 numbers क्या है? 24 24, 4 की table में आता है 4 से 24 ये 24 डिवाइड होगा 4 से, तो total number भी 4 से divide होगा ओके वीटा, बस last 2 numbers अभी देखना है ये वो 4 से divide हैं तो पूरा number भी 4 से divide होगा Next one is divisibility by 8 कोई number 8 से divide होगा की नहीं? ये हम देखके कैसे बता सकते हैं तो कोई भी number, 4 digit number जिसके last 3 digit number 8 से divide होगी तो वो पूरा total number भी 8 से divide होगा जैसे की कुछ numbers दिये गए हैं हम करके देखते हैं हम इक लेने last 3 digit number जैसे 1416 सिर्फ हम 3 digits लेंगे 416 416 को हम 8 से divide करके देखेंगे ये डिवाइड होगा 8 से तो टोल number भी 8 से divide होगा 8 फाइजा 40 ते मेरी क्या रहा? 1 परसे क्या आया? 16 8 तूजा 16 8 means ये completely divide हो गया then ये 416 8 से divide हो रहा है तो टोल number 1416 भी 8 से divide होगा next हम एक और करके देखते हैं 2104 इसके last 3 digit number क्या है? 104 बस हम 104 को 8 से divide करके देखेंगे ये 1048 से divide हो रहा है ये 1048 से divide होगा then 8 बंजा 8 10 माइनस 8 2 then 4 24 and 8 रिजा 24 इसमें 1048 से divide हो रहा है तो टोल number 2104 भी 8 से divide होगा इस तरीके से आप और भी numbers को divide करके देखेगा और चैप कीजीगा कि काउसा number किसे divide हो सकता है लेट्स प्रोसीटी ओवर नेक्स पार्ट नेक्स पार्ट एट डिविजिबिलिटी बाइन नाइन कोई number 9 से divide होगा की नहीं होगा ये हम पता कैसे करेंगे इस नमबर जो भी number से उसकी डिजिट को हम एड कर लेते हैं तो जो सम आता है ये वो 9 से divide होगा देन नमबर भी 9 से divide होगा जैसे कि फर्स नमबर क्या है 4608 हम इसको एड करेंगे 8 प्लस 6 क्या हो जाएगा 14 14 प्लस 4 18 अब 18 क्या 9 से divide होगा येस 9 तूजा 18 इस मीन 4608 भी 9 से divide होगा नेक्स आटर की देखते हैं 5283 8 प्लस 3 11 11 प्लस 2 13 13 प्लस 5 18 क्या आया इस का सम 18 एंड 18 को किसे divide करेंगे 9 से 9 तूजा 18 इस बीन ये टोटल नमबर 5283 भी 9 से divide होगा नेक्स्ट वन डिविजिबिटी भी 11 कोई नमबर 11 से divide होगा की नहीं होगा ये हम बता कैसे करेंगे तो उसके लिए डिफ्रेंगे इधर 0 और डिविजिबल भी 11 किसका डिफ्रेंगे हम प्लस करेंगे जो और प्लेस पे जो डिजिट है उनको प्लस करेंगे और जो इवन प्लेस पे है उन डिजिट को भी प्लस करेंगे फिर उनका क्या निकालेंगे डिफ्रेंगे तो और एट इवन प्लेस पे जो डिजिट के सम का डिफ्रेंगे पर यदि 0 आता है या जो डिफ्रेंगे 11 से डिवाइड होगा तो इट्स भी वो नमबर भी 11 से डिवाइड होगा जैसे कि 308 वोगे सबसे पहले हम और प्लेस पे 8 एंग 3 क्या हुआ? 8 प्लस 3 11 अब 11 हुआ एवन के प्लेस पे क्या है? और इस जीरो इसमीन 0 11 माइनल 0 इस इकुल तो 11 एंग 11 11 से डिवाइड होगा 11 बंचा 11 इसमीन 308 भी 11 से डिवाइड होगा टेक्स वन सबसे पहले ओर प्लेस पे जो टेसम हैं उनको एड करेंगे 9 9 प्लस 0 9 9 प्लस 6 क्या बना? 15 इसके बार में जो इवन प्लेस पे है 8 and 1 8 प्लस 1 क्या हुआ? 9 15 में से हम क्या माइनस कर देंगी? 9 माइनस करेंगे तो क्या आएगा? 6 11 से दिवाइड होगा? नहीं इस मीनी नमबर भी 11 से दिवाइड नहीं होगा ओकी पीटा लेस प्रॉसीड तो ओर नेक्स टोपी